उनके सांसद भी उनके साथ नहीं है, मुझे तो ऐसा ही लगता है, क्योंकि जब उनके सांसद नहीं होंगे और अविश्वास प्रस्ताव आया है और अगर वोटिंग हो जाए और उनके सांसद अगर वोट उसके खिलाफ कर दें तो आज सरकार गिर जाएगी। बहुत बड़ी बात है ये। लेकिन उनको
में इसका फैसला होना है। और जनता ने जो तय कर लिया है, जो मन बना लिया है, चाहे आज महँगाई का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, अब यहाँ देश को हिंदू और मुसलमान नहीं चाहिए। पे चर्चा करने को तैयार नहीं है, महँगाई के मुद्दे पर चर्चा करने को तैयार नहीं। आज जो अविश्वास प्रस्ताव आया गया है, ये क्यों? क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव के बिहार में प्रधानमंत्री को जवाब।
इन्होंने विरोध किया था कि बाहर जाके राहुल जी जो है हमारे देश का दुष्प्रचार करते हैं, जबकि सच्चाई ये है कि ये माइक बंद कर ही देते हैं जहाँ पर मुद्दे की बात होती है। आज मणिपुर की जो स्थिति है उस पर संसद में कोई पार्टी के लोग बोलने के लिए तैयार नहीं है, BJP के लोग, और कांग्रेस जो है उसके लिए संसद में जो है अपना मांग कर रही है कि आप अपनी बात रखें, मोदी जी बात नहीं रखते अपनी। बहुत सारी जो है ये स्थिति है। तो इसमें क्या कहना चाहते हैं बंद किया?
कह रही है कि मोदी जी भाग रहे हैं।
देखिए, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं देश में जो है इस तरह की स्थिति पैदा कर रहे हैं कि एक डर का माहौल आज मणिपुर में हो रहा है। पूरा नॉर्थ ईस्ट जो है इनका टारगेट है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट जो है वो कांग्रेस का समर्थन करती है और नॉर्थ ईस्ट में इनका कोई जनाधार वहाँ पर है नहीं, जोड़ तोड़ की सरकार इन्होंने बनाया हुआ है। और ये चाहते हैं कि नॉर्थ ईस्ट को जो है बिल्कुल हिंदू मुस्लिम करके और जातियों में बांट के और इस तरह से दंगा फैला के महिलाओं के साथ जो अत्याचार, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का नारा झूठा दे के, और वहाँ पर जो है किस तरह की जो चल रही है आज जो स्थिति है ये सबके सामने है। कोई मतलब हर आम आदमी को देखिए, बहुमत में तो आज BJP है और विपक्ष का सारा मिला के भी हम बहुमत में नहीं है, सच्चाई है ये। फिर भी वो क्यों डरे हुए हैं? क्या उनके सांसद भी उनके साथ नहीं है? मुझे तो ऐसा ही लगता है, क्योंकि जब उनके सांसद नहीं होंगे और अविश्वास प्रस्ताव आया है और अगर वोटिंग हो जाए और उनके सांसद अगर वोट उसके खिलाफ कर दें तो आज सरकार गिर जाएगी। बहुत बड़ी बात है ये। लेकिन उनको नहीं, अविश्वास प्रस्ताव मुद्दे पर है, मुद्दे पर है।
सरकार संसद चलने नहीं दिया जा रहा है।
आप बोलते क्यों नहीं? आप जवाब क्यों नहीं देते? क्यों नहीं चर्चा करते? आज मणिपुर पर क्यों नहीं चर्चा करते आप? तो किस लिए भाग रहे हैं प्रधानमंत्री जी? बड़े बड़े भाषण दिया उन्होंने, पंद्रह साल में हम
मोदी जी लोकतंत्र पर बात करते हैं विदेशों में जाकर। हम्म।
देखिए विदेशों में बात करते हैं, वो जितने भी देशों में गए भारत ने उस देश को आर्थिक सहायता दिया। वो किसी ऐसे देश में नहीं गए जहाँ की भारत को कुछ सहायता मिला हो। आज आप ये बताइए कि किस देश में गए, जितने भी देश गए छोटे-छोटे देशों में वो गए और अपना वो बिजनेस, अपने बिजनेस साथियों के मदद के लिए गए वहाँ पर, उन्होंने व्यापार को फैलाने के लिए वो गए वहाँ पर। वहाँ पर देश के हित में अभी तक कोई ऐसा काम जो नहीं हुआ जिससे कि यहाँ के युवाओं को नौकरी मिले, बेरोजगारों को नौकरी मिले, कुछ काम मिले, कोई और कोई ऐसा काम उन्होंने नहीं किया जिससे कि देश का हित बने।
पहली बात, आप प्रधानमंत्री पद की गरिमा को आपको
क्या तुलना ठीक है?
मुजाहिदीन से।
उन्हीं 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 मुद्दों में मैं आ रहा हूँ। ये तो जनता देख रही है, जनता की अदालत में इसका फैसला होना है। और जनता ने जो तय कर लिया है, जो मन बना लिया है, चाहे आज महंगाई का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, अब यहाँ देश को हिंदू और मुसलमान नहीं चाहिए। आज यहाँ लोगों को रो, रोजगार, नौकरी और ये चाहिए, अमन चैन चाहिए। आज गैस सिलेंडर के दामों पे चर्चा करने को तैयार नहीं है, महंगाई के मुद्दे पे चर्चा करने को तैयार नहीं। आज जो अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है, ये क्यों? क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव के बिहार में प्रधानमंत्री को जवाब शाह है, तानाशाही है। इसके लिए तो जनता आज जिस दिन सड़कों पर उतरेगी, गद्दी इनको खाली करनी पड़ेगी। और मैं इस अविश्वास प्रस्ताव के परिप्रेक्ष्य में मैं ये कहना चाहता हूँ, अब भी अगर कुछ शर्म बाकी है, आके सदन में जवाब देने की ज़रूरत है और ना कि किसी तरह के हिले बहाने की ज़रूरत है।
विपक्ष कह रही है अब तो राहुल गांधी भी संसद में नहीं है, लेकिन मोदी जी संसद से भाग रहे हैं। हंगामा हुआ, आज खड़गे जी का माइक बंद कर दिया गया। खड़गे जी ने आरोप लगाया है कि ये मेरा अपमान हुआ।
कौन कहता है कि राहुल जी संसद में नहीं हैं? कौन कहता है? ये वो लोग कहते हैं।
अभी क्या है कांग्रेस के राहुल गांधी एक नेता है ना, ना संसद है सदस्य।
ठीक है, ये मैं जानता हूँ, लेकिन राहुल गांधी की विचारधारा आज भी संसद भवन के अंदर जिंदा है और इसी का परिणाम है कि आज अविश्वास प्रस्ताव लगाया गया है और इसी पे प्रधानमंत्री को जवाब देना चाहिए। ठीक है, आप कहते हो मणिपुर पे हम चर्चा करने को तैयार हैं, अस्सी दिनों के बाद आज आप कहते हो कि मैं मणिपुर पर चर्चा करने के लिए मैं तैयार बैठा हूँ। पहले तो अपने मुख्यमंत्री को आप जो है ये करो, हटाओ, और वहाँ पे पहले हम ये कहते हैं राष्ट्रपति शासन लगाओ, उसके बाद चर्चा पे आओ, उस पर चर्चा करो।
विपक्ष का आरोप है कि 36 सेकंड मोदी जी ने मणिपुर पर बोला, लेकिन उस पर भी राजनीति कर गए, छत्तीसगढ़ राजस्थान की बात करने लगे।
<laughs> मोदी जी चाहे जिस भी मुद्दे पे बात करेंगे, ये मुद्दे भटकाने के लिए कुछ भी ये करते हैं, ठीक है।
मुद्दे पर बोलेंगे,
और आने वाले समय में, आने वाले समय में आप इन चीज़ों को देखना, जनता सड़कों पे उतरेगी और इनको गद्दी से हटा के ही। दलिया लहजे में कहना चाह रहा हूँ कि 2024 कहीं लोकसभा चुनाव से पहले कहीं ऐसा ना हो कि BJP में भगदड़ मच जाए और BJP दो फांकों में बट ना जाए, क्योंकि BJP के वो 50 साल तो वो देखा जाएगा, वो उसके बाद तो फिर जैसा को लाके बीसीसीआई सेक्रेटरी से फिर जो है गृह मंत्री बनाएंगे।
अमित शाह कह रहे हैं पचास साल कहीं नहीं जा रहे।
हाँ, ये ख्याली पुलाव है। जनता के आगे कोई टिका है? कोई कहता था?
2019 में भी तो विरोध हुआ सर, सरकार आ गई,
विरोध हुआ, विपक्ष इंडिया एकजुट नहीं था, महागठबंधन था, इंडिया एकजुट नहीं था राष्ट्रीय फलक पे।
महागठबंधन था तब।
इस बार इंडिया एकजुट है, एक साथ चुनाव लड़कर और जीतेगा इंडिया।
जीतेगा इंडिया।
और इन चीज़ों को याद रखना, यही उनकी तो असली बौखलाहट है। इंडिया की मजबूती को लेकर घबराहट और बौखलाहट है।
ये चाहते हैं कि उसको किसी तरह से नेस्त नाबूद किया जाए, लेकिन ये खुद भारतीय जनता पार्टी में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको कि अभी कहना बहुत जल्दबाजी होगी। भारतीय जनता पार्टी खुद ये तो हम आप मीडिया कर्मियों से भी हाँ जानना चाहते हैं और जनता बता रही है ना, आप जहाँ भी आप जाके आप सर्वे रिपोर्ट आप देखो, आम जनमानस के बीच में आप जाओ, आपको खुद पता चल जाएगा।